Hello everyone, welcome you all to mission competition. आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल Mission Competition के ऊपर में। आप सभी को सबसे पहले राधे राधे, जय श्री राम। सो देखिए, अभी परीक्षा हुई थी 28 तारीख को, ठीक है, मद्य निषेध वाला 28 जनवरी को परीक्षा हुई थी, ठीक है। तिरसठ पोस्ट पे जो है अवर निरीक्षक मद्य निषेध की तिरसठ एवं निगरानी विभाग बिहार सरकार में पुलिस अवर निरीक्षक के लिए एक रिक्त पदों पर सी-, सीधी भर्ती आई थी, यानी कि ओवरऑल 64 पोस्ट आप बोल लीजिए, इस पे भर्ती आई थी, ठीक है। 28 को परीक्षा हुआ था रविवार को। इसमें देखिएगा सम्मिलित विद्यार्थी कितने थे। देखिए सम्मिलित विद्यार्थी जो है लिखित परीक्षा में 45,510 अभ्यर्थी शामिल हुए थे और इसमें ग्यारह सौ उनतीस अभ्यर्थी कदाचार तथा अन्य कारणों से अयोग्य घोषित किया गया, ठीक है, जिसका यहाँ पे विवरण दिया जा रहा है। यहाँ पे आप डिटेल में आप देख सकते हैं विवरण पूरा कि O M R roll number नहीं भरे तो पाँच सौ सत्तावन यहाँ पे आउट कर दिए गए, चार सौ पैंतीस जो है ओ एम आर पे गलत पुस्तिका संख्या भरने के लिए आउट हो गए, यानी कि आपका जो ओ एम आर पे जो क्वेश्चन पेपर जो रहता है, ठीक है, हिंदी अनुच्छेद नहीं लिखा उसके लिए पाँच, ओवरऑल जो यहाँ पे है कितना ग्यारह सौ उनतीस को बाहर कर दिया गया, ठीक है। अब यहाँ पे देखिएगा चौवालीस हज़ार तीन सौ इक्यासी अभ्यर्थियों की उत्तर पुस्तिकाओं का मूल्यांकन किया गया है और भर्ती हेतु विहित प्रक्रिया का अनुसरण करते हुए विभिन्न कोटियों के लिए मूलतः उपलब्ध रिक्तियों के 20 गुना उम्मीदवारों को प्रारंभिक लिखित परीक्षा के आधार पर मुख्य लिखित परीक्षा प्रतियोगिता में सम्मिलित होने हेतु मेधा क्रमानुसार जारी किया गया है। मतलब चौंसठ जो पोस्ट था उसका इंटू ट्वेंटी कर दीजिए। ओवरऑल की अगर हम बात कर लें, देखिएगा कितना पास किया है, तो यहाँ पे आप देखिएगा पास करने की संख्या है बारह सौ अस्सी, ठीक है, कुल चयनित अभ्यर्थी बारह सौ अस्सी। अच्छा, यहाँ पे आप अगर हम बात कर ले, देखिए कट ऑफ कितना गया है, विभिन्न आरक्षण कोटि में कट ऑफ जो है यहाँ पे आपको दिया जा रहा है। यहाँ पे देखिएगा जनरल कैटेगरी, ठीक है, यानी सामान्य वर्ग जनरल कैटेगरी का कट ऑफ गया एक सौ चौवालीस। यहाँ डेट ऑफ बर्थ का भी कट ऑफ दिया गया है दो एक उन्नीस सौ अंठानवे जो है यहाँ पे बेस मान लिया गया है, और महिलाओं के लिए एक सौ चौबीस। अब एक सौ चौवालीस मतलब समझ रहे हैं आप, मतलब आपको पचहत्तर सवाल सही करना था सौ में से, आउट ऑफ हंड्रेड पचहत्तर क्वेश्चन आपको सही करने थे। E W S, E W S के लिए एक सौ चालीस कट ऑफ रखा गया था, यानी कि आप जो हैं कम से कम आपको इकहत्तर को सही करना रहेगा, ठीक है। अनुसूचित जाति के लिए एक सौ इकतीस है, अत्यंत पिछड़ा वर्ग के लिए एक सौ अड़तीस था, ठीक है। पिछड़ा वर्ग यानी ओबीसी के लिए कितना एक सौ चालीस रखा गया है, एक सौ चालीस पॉइंट छः और ये भी एक सौ चालीस पॉइंट छः, तो ई डब्ल्यू एस और ओबीसी दोनों सेम सेम है। फीमेल का यहाँ पे कट ऑफ है। अब आप कट ऑफ से एक अंदाज़ा लगा सकते हैं कितना हाई कट ऑफ जा रहा है। वैसे पोस्ट भी कम था, चौंसठ केवल पोस्ट ही था, ठीक है। तो इसमें कट ऑफ जो है देखिए डेढ़ सौ के आसपास टच कर रहा है, ठीक है, रफली मान के चलिए डेढ़ सौ के आसपास टच कर रहा है कट ऑफ।
अब आप सोच लीजिए, आपको इसी प्रकार की तैयारी करनी पड़ेगी। पहली चीज़, आप अपकमिंग वैकेंसीज़ की बात कर रहे थे, उसके ऊपर भी एक अपडेट है, तो अपकमिंग वैकेंसी का जो है आप अपडेट ले लीजिए। अपडेट क्या है अपकमिंग वैकेंसी का पहले देख लीजिए। देखिए ऐसा है कि 12 फरवरी को, आज कितना तारीख है, आज है 7 फरवरी, 12 फरवरी को जो है करंट गवर्नमेंट जो है उनका होना है फ्लोर टेस्ट, फ्लोर टेस्ट, जिसको बेसिकली हिंदी में हम लोग क्या बोलते हैं, शक्ति परीक्षण। तो ये फ्लोर टेस्ट होना है, शक्ति परीक्षण जो होना है, इसमें गवर्नमेंट अगर फुलफिल कर दी अपने शक्ति को और फुल फ्लेज रूप से अगर इसमें गवर्नमेंट सक्सेसफुल हो गई, उसके बाद जो ऐसा अनुमान लगाया जा रहा है जल्द से जल्द न्यू वैकेंसी आ सकती है। मैंने आपको ऑलरेडी बताया हुआ है, इस बारी 1800 से लेके 2000 के आसपास पदों की संख्या होने की संभावना है। इस बार तो बड़ा कम हुआ था, 1275 पद पे ही परीक्षा हुआ था, लेकिन जिनका भी नहीं निकला उनके लिए नया मौका है, ठीक है। दूसरी बात देखिए, 15 मार्च से जो है जैसा सुनने आ रहा है, ठीक है, 15 मार्च के बाद से आपको आचार संहिता कभी भी लग सकती है। अब आचार संहिता में एक नियम कानून होता है, देखिएगा, जिनका शेड्यूल जारी हो गया है, बात समझिएगा, जैसे कि टी आर ई थ्री आचार संहिता लगने से पहले टी आर ई थ्री का शेड्यूल जारी हो गया, वो परीक्षा हो जाएगा। लेकिन आचार संहिता लगने के बाद कोई न्यू शेड्यूल एग्जाम का जारी नहीं हो सकता है, ठीक है। गवर्नमेंट एक और चीज़ चाह रही है कि इलेक्शन से पहले इनके पिटारे में जो न्यू न्यू वैकेंसीज हैं उनको ये लोग अपडेट कर दें, गवर्नमेंट यही चाह रही है, ठीक है ना। तो जो प्रोबेबल चांस है, देखिएगा 25 फरवरी को जो परीक्षा है मेंस का, 1275 वाले का मेंस का जो परीक्षा है, इसके बाद आपको कुछ पॉजिटिव न्यूज़ देखने मिल सकता है 25 फरवरी के बाद। तो आपको प्रोबेबली 25 फरवरी तक वेट करना पड़ेगा, उसके बाद आपको जो है न्यू वैकेंसी का अपडेट आ जाएगा। और जो ज़्यादा चांसेस है, ठीक है, कि अगर आचार संहिता से पहले आ गया तो ठीक है, अदरवाइज़ फिर अप्रैल के आसपास में, यानी इलेक्शन के बाद से आपको ये वैकेंसी का वाला नया वैकेंसी आ जाएगा। एक चीज़ जान लीजिए, वैकेंसी 200% आ रहा है, वैकेंसी में कोई कोताही नहीं है, 200% आ रहा है। बस बात इतना है कि वो आचार संहिता से पहले आएगा या फिर आचार संहिता लग गया तो फिर इलेक्शन के बाद आएगा, बस इतना ही बात है और कुछ नहीं है। वैकेंसी 200% आ रहा है तो तैयारी करते रहिए, ठीक है। फिलहाल आप यहाँ पे सारा कट ऑफ वट ऑफ देख सकते हैं, क्या सब कुछ रहेगा, क्या मतलब अभी रहा है तिरसठ पदों के लिए जो हुआ था, ठीक है। तो यहाँ पे पूरा आप देख सकते हैं डिटेल में, मैंने यहाँ पे आपके साथ कट ऑफ भी शेयर कर दिया है। आई होप आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा हो, वीडियो अच्छा लगा हो शेयर करिए अपने दोस्तों मित्रों के साथ, और एक बारी जो है वीडियो को लाइक कर दीजिए। और ये रिजल्ट जो है हमारे टेलीग्राम चैनल पे अपलोड कर दिया जाएगा, टेलीग्राम चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, जाकर उसको ज्वाइन कीजिए, वहाँ से रिजल्ट देख सकते हैं आप अपना। धन्यवाद।